train में विंडो सीट आप लोग कैसे बुक कर सकते हो, चलो इस वीडियो में समझते हैं। देखो, ऐसा तो कोई ट्रिक नहीं है कि आप लोग 100% कंफर्म विंडो सीट ही बुक कर सकते हो, लेकिन कुछ चीज़ें अगर आप यहाँ पे फॉलो कर लेते हो तो विंडो सीट मिलने के चांसेस आप लोग की हाई हो जाती है। उसी चीज़ को यहाँ पे मैं आपको डिफाइन करूँगा, बताऊँगा। अब आपको ट्रेन का टिकट बुक करने के लिए, विंडो सीट बुक करने के लिए आपको सबसे पहले IRCTC ऐप को डाउनलोड करना होगा। इसमें आपको अकाउंट बनाना होगा। अकाउंट नहीं बना पा रहा है तो कैसे बनाते हैं इसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखा हूँ, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको देखकर आप लोग इसमें सबसे पहले अकाउंट बनाओगे, लॉगिन करोगे और लॉगिन करने के बाद फिर आप लोग को बुक टिकट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको फ्रॉम में जहाँ से आपको जर्नी करनी है, ठीक है, जहाँ से आपको जर्नी करनी है वो आप यहाँ से सिलेक्ट करोगे और टू में जहाँ तक आपको जर्नी करनी है वो आप यहाँ से सिलेक्ट करोगे, जैसे कि हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। और उसके बाद आपको क्लास अगर बताना है यहाँ पे third AC, second AC, economy class या स्लीपर क्लास तो बता सकते हो, नहीं भी बताओगे तो भी आप लोग को तीन ऑप्शन मिल जाएगा। डिपार्चर डेट में आपको किस डेट पे जर्नी करनी है वो डेट यहाँ से सिलेक्ट करोगे, उसके बाद ओके पे क्लिक करोगे, सर्च ट्रेन्स पे क्लिक करोगे, ठीक है। सर्च ट्रेन्स पे क्लिक करोगे तो आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा। यहाँ पे देख लो रिजल्ट आप लोग को मिल जाएगा सर्च ट्रेन पे क्लिक करने के बाद, और ये ट्रेन जो है आप लोग के रूट पर चल रही है जिसको आप लोग देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे ये देखो, अब देखो ट्रेन की टिकट यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे छः सौ रुपये फेयर बता रहा है ये, एक सौ दो वेटिंग है और सप्ताह में दो दिन चलता है ये, अमृत भारत ट्रेन है ये। अब यहाँ पे जनरली आपको ट्रेन अपना सेलेक्ट करना है, क्लास स्लीपर क्लास है ये, अमृत भारत में पूरा स्लीपर क्लास ही चलता है। उसके बाद आप चाहो तो यहाँ पे दूसरे जो है मतलब कि स्पेशल ट्रेन उनका भी यूज कर सकते हो। जैसे कि देखो इसमें सबसे कम वेटिंग है, ये देख लो सबसे कम वेटिंग है यहाँ पे, और इकोनॉमी क्लास भी है इसमें जिसमें सीट अवेलेबल है, ठीक है। सत्रह सौ चालीस रुपये की टिकट है, थर्ड एसी है, थर्ड एसी में भी सीट अवेलेबल है, ठीक है। तो जनरली देखो यहाँ पे सीटें हमें मिल रही है इकोनॉमी क्लास में, और चाहे तो स्लीपर क्लास में भी हमारी टिकट कंफर्म हो जाएगी, उन्नीस ही वेटिंग है, ठीक है। और टाइम है हमारे पास एक हफ्ता का, तो टिकट कंफर्म हो जाएगा क्योंकि सातों दिन चल रहा है यहाँ पे, ये देख लो सातों दिन ये ट्रेन चल रही है। तो पैसेंजर डिटेल पे हम क्लिक करेंगे, स्लीपर क्लास हमने सेलेक्ट कर लिया है। अब उसका देखो हमने मास्टर क्रिएट कर रखा है, मास्टर का यानी कि जो जर्नी करने वाले हैं ना उनकी डिटेल हमने ऑलरेडी बना रखा है। इनमें से ये ड्रॉप डाउन आ गया है तो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे एक। अब देखो विंडो सीट बुक करने का ना सबसे आसान तरीका क्या है ये समझ लो। विंडो सीट बुक करने के लिए एक ऑप्शन मिलता है, ये देख लो, ऐड इन्फेंट विद बर्थ, और एक ऑप्शन आपको मिलेगा ऐड इन्फेंट विदाउट बर्थ। अब देखो इन्फेंट ये क्या है, सपोज करो आपके पास कोई बच्चा है, जैसे कि एक साल से लेकर चार साल के बीच में कोई बच्चा है, और उस केस में आप लोग यहाँ पे उसकी डिटेल दे रहे हो, तो चांसेस हाई है कि आप लोग को बच्चे की वजह से कंफर्म टिकट मिलेगा विंडो सीट का, ठीक है। अब जैसे कि सपोज करो एक साल से लेकर चार साल के अंडर जो मतलब बच्चे होते हैं उनकी टिकट नहीं लगती है, ठीक है। आप चाहो तो ले सकते हो, वो अलग बात है। ऐड इन्फेंट विद बर्थ पे क्लिक करके आप उनकी भी टिकट ले सकते हो। ऐड इन्फेंट विदाउट बर्थ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम उस बच्चे की डिटेल डालेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम उसका नाम डालेंगे, select the age of infant, maximum हम चार साल दे दिए हैं। गर्ल्स या फीमेल है वो आपको बताना है और नेम बता के आपको ऐड पैसेंजर पे क्लिक करना है। अब ये बच्चा जो है मतलब कि ऐड हो गया यहाँ से। अब देखो इसकी वजह से जो है ना हमें कंफर्म टिकट मिलने के चांसेस हाई हो जाएंगे और विंडो सीट मिलने के चांसेस यहाँ से हाई हो जाएंगे। अब यहाँ पे हम ये पेमेंट कर देंगे, ठीक है, पेमेंट कर देंगे यहाँ से रिव्यू जर्नी डिटेल्स पे क्लिक करके यहाँ पे हम पेमेंट कर देंगे और पेमेंट करने के बाद देखोगे कि टिकट हमारा जो है कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ये देखोगे सात सौ बत्तीस पॉइंट सत्तर रुपये सत्तर पैसे करने हैं। यहाँ पे ये कैप्चा डालेंगे और प्रोसीड टू पेपर क्लिक करके पेमेंट कर देंगे। इस ऑप्शन का जब आप यूज करोगे ना, ठीक है, इस ऑप्शन का जब आप यूज करोगे तो आपको हंड्रेड परसेंट चांस है कि आप लोग को विंडो सीट मिलेगा, ठीक है। क्योंकि indian railway जो है ये चीज़ समझती है कि बच्चे को हम मिडल, जिसके साथ बच्चा है उसको हम मिडल बर्थ नहीं दे सकते हैं, ठीक है। अपर बर्थ चल जाता है लेकिन वो प्रेफरेंस यही देते हैं कि जिसके साथ बच्चा है ना उसको हम विंडो सीट ही अलॉट करें, ठीक है। लोअर बर्थ आपको अलॉट कर देंगे या फिर साइड लोअर आपको अलॉट कर देंगे। तो इस ऑप्शन का आप यूज कर सकते हो। बाकी देखो और भी काफ़ी सारी टिप एंड ट्रिक्स है जिसके बारे में मैं ऑलरेडी आपको विस्तार से बचा बचा बता चुका हूँ, उसको आप देख सकते हो, ठीक है। इस ऑप्शन का यूज करके आप लोग एक, एक बार बुकिंग करो और आप लोग रिजल्ट भी देखोगे कि आपको कंफर्म टिकट विंडो टिकट ही आपको मिलेगा। तो इस ऑप्शन को एक बार यूज जरूर करना जब आप लोग टिकट को बुक कर रहे हो तो, ठीक है। उस केस में कंडीशन यही है कि अगर आपके पास बच्चा है तो उस केस में आप लोग कर सकते हो, ठीक है। बाकी हम मिलेंगे अगले वीडियो में।